हर्बर लाइफ ने मेरे लाइफ इस्टाइल में और मेरे बॉडी पर मेरे जीवन पर क्या प्रहौब डाला है इस बारे में भी वीडियो में आपको दिखाएंगे हर्बर लाइफ कंपनी अपने प्रडॉक्ट को किसी भी यी कामर साइट पे नहीं बेचती और साप साप उसका ребरेशन होता है कि आप Herbal Life के अधिक्रित असोसियेट चाही खरीदें अन्य था Herbal Life कंपनी की कोई भी responsibility नहीं होगी फिर यह Herbal Life अमेजम पे फिलिप कार्ड पे अन E-commerce साइट पे कौन बेशता है और कहां से आता है इस सवाल का जवाब भी आपको इसी वीडियो में देंगे दूसरा इसी वीडियो में आपको बताएंगे कि Herbal Life क्यों ऑनलाइन नहीं खरीदना चाहिए इस वीडियो में आप देख रहे हैं दिरकर इंडिया लाइफ मेरा नाम है विजो वुशन नमस्कार उससे पहले में बताएंगे Herbal Life ऑनलाइन बिक्ता कैसे है लेकिन इस सबसे पहले में बताऊंगा Herbal Life में मेरी चलनी शुरू कैसे हुई कहानी के सुरुवात होती है सन 2016 में मैं उस समय उत्तरपदेश के सोनबा जस्टिस्टिक में दिवास करता था उस माहोल में का मैं रहने वाला हुँ था वहां फूला हुआ चेहरा और निकला हुआ पेट एक हेल्दी स्वश्ट आहमी की पहचान होती थी या कम से कम हमारे सब्यता में जिसका पेट निकला हुआ है मतलब वो संपन है अच्छा खाना पीना खाता है अच्छा पैसा वाला है सोच दरसल भारत की काफी पुराएं ट्रिश्मन सोच है आप देखेंगे तो धन के देवता खुवेर और धन संपत देने वाले घणेज दोनों देवताओं के पेट निकले हुआ आप आएंगे चुकि इसके पीछे कारण गी रहा था कि प्राचिन काल में दुनिया भर में एकसर भुखमरी के लोग सिकार होते थे लोगों के पास खाने के अनाज नहीं होते थे तो उस टाइम पे किसी भी बिक्ति का पेट निकला होता था तो वो संपनता का प्रतिक माला आज़ा था मतलब उसके पास खाने के भरपूर शुरोत है लेकिन आज कहानी पूरी तरह बदल चुकी है आज आप जानते हैं कि ऐसे बिक्ति को हम मरीज कहते हैं और ऐसे लोगों और ना तो संपत्ति का मुलेंटन कर सकते हैं और जिसका जैसा शरीर है उसे उसको ऐसे एक्सेप्ट करना चाहिए और कभी भी हमें किसी भी ब्यक्ति का मजाथ नहीं उड़ाना चाहिए चाहे वो पतला हो चाहे काला हो गोरा हो जैसा भी हो और मैं आपको भी करना आज की जमाने में अच्छा नहीं माना जाता है और फिजिक अच्छी दिखती नहीं है इसलिए मैंने गाहे बेगाहे कई प्रेवोग किये मैं यहां पे दवाओं का नाम बिल्कुल लेना चाहूंगा जो सप्लिमेन दवाओं मैंने यूज किया और मुझे फाइदा नहीं पाते थे परड़ाम तो वजन बढ़ता ही जाता था फिर मैंने एक बार में विग्यापन देखा उसमें फैट गो टैबलेट का नाम से एक टैबलेट था उसका था कि कैप्सूर खाने से आपका वजन कम जाए मैंने फैट गो मंगाया उसको खाया कोई फाइदा नहीं हुआ मुझे बार-बार भूख लगती थी दिन में कई बार मैं सोलता था लोगों को भूख न लगने की समस्या होती है मुझे इतनी भूख क्यों लगती है खैट वजन पो कोई प्राव नहीं पड़ा पैसे वेकार गए शोर लग गए फिर ऐसे ही हम ऐसे ही अपने सोन भद्रे व इससे वो देखते हैं कि वह कितना आपका वाडी फैट है क्या है उस से मसीन से उन्होंने मेरी पैमाइस की और पाया की मेरा जो है सारे पाया मेटर गरवर है और मुझे प्रॉपर जरूरत है वेट कम करने की मैंने उन्होंने जो सप्लीमेंट दिये प्रोटीन पाउडर हो गरा वो ले लिया मुझे वो उस टाइम में पता था कि प्रोटीन पाउडर है और क्या है कैसे है उन्होंने मुझे कहा कि इसको आप पीना सबहके टाइम पीना वेट कम होगा मैंने यूज करना शुरू किया शुरू किया लगवर एक महीने तक यूज करने के बाद मेरा का सब किसे लेते थे इसमें मुझे लेते थे वंदर पाउडर प्री पानी दूद में मैं ने कहा कि इतना इडिया कि आदमी बन को कोई जांखरी खरी नहीं तो मैंने पायवाय करता हूं दूसरी है भी अगता हुआ अपको फिर मैंने एक औलाइन एड़ देखी टीवी पे ना पीने के पानी में देने पाद काफी कसेदा और अजीब सस्वाद आता था लेकिन वेटकम करने के नाम पे उसको भी परदास्त करता रहा कर लिया सब कुछ हुआ वेटकम नहीं हुआ मैंने कहीं इर्ड देखा कि यह कर बंडी अगर्जी करते हैं पता ही आप लोग क्या करते हैं इनल भी रहे कि उससे आप पहलोगे तो वह पेट को दबा देगा और आपका पेट निकला वा नहीं दिखेगा मैंने वह बंगा लिया और उसको भी पहल लिया लेकिन उसका भी कोई प्रभाव नहीं पड़ा तो मैंने इस पाथ के लिया कि मेरा पेट अब निकला ही रहेगा इस तब चल रहा था कि बगल के ही सर्जन थे वो पहले सी काफी परचित थे मेरे तो उन्होंने एक दिन क्या क मैंने लगा लगा रखी थी तो उस मसीन में चड़के मैंने अपना स्केल कराया स्केल में दिखा कि सारा पैरा मिटर मेरा बिगड़ा हुआ है उन्होंने मुझे हर्बर लाइट प्रोड़क्त दिया एक चीज़ नहीं नहीं बात करी उन्होंने अगर वेट कम नहीं हुआ त इसी बीच दिल्ली आ गया और दिल्ली आने के बाद बाहर रखाना जाता हुआ और हेल्दी समझ के मैं करता था कि वह अधार रेटर का फ्रूट जूस पीता था कि हां मैं हेल्दी चेज़ें ले रहा हूं दोजार ठारा आते रहते हैं लोगों ने कहना सुरू कर दिया कि भाई बेट बढ़ रहा है पीट बढ़ रहा है कुछ करो फिर दोजार ठारा के फरवरी का महीना था मैं इसमें फ्राइट की स्कीनियां चड़ रहा था और वो चड़ते हुए शांसे फूल रही थी उस तो कि इसके बारे में भी मुझे कोई नाउलज नहीं थी मतलब आप समसकते हो कि हैं पर वाह थे इसे में टेक्स करया तो उससे पूछा क्या करूं उसने कहा कि पुना वेट कम करना होगा फिर मैंने क्या किया कि नेक्स डे अगले दिन से ही मैंने जिम जॉइंग कर लिया ता मै और प्वाइट जो बताता है आपको कि मैं अपने हेल्थ और वेट के लिए कि तना बड़ा पर वहा था कि अपने वेट का भी अंदाजान नहीं था या तो मेरा वेट बिला पंचानबे किलो 700 ग्राम मेरा वेट था पंचानबे किलो 700 ग्राम वेट शुन करके मेरे होस्ट उड कर दिया और लगभग वो तीन दीन जिम गया जिम में मैं पचास सोग्राम कोई वेट पे फरक मेरे नहीं आ रहा था मुझे याद आया कि यह चीज था जिसने मेरा वेट कम कर दिया था प्रोड़क्ट को मैं उनता हूं हर्बर लाइफ हर्बर लाइफ को मैंने गूगल पर स चेक किया और बिना गाइडेंस दिये नहीं देते हैं इसलिए आपको हमारे कलब आना पड़ेगा कलब गया और मैंने चेक कराया और सारे पाया मिटर आप स्लूटली बिगड़े हुए थे और पंचानवे किलोवेट आप जानते ही यह था फिर उन्होंने मुझे चेक दिया पानी पीना है और मुझे तीन दिन बाद आप बता होगे उसके बाद हम डिसाइट करेंगे आप करें क्या करें मैंने वापस चेक कर आया तो लगों 1.5 kg मेरा वेट खट गया था चार दिनों में 1.5 kg घट गया था वास्तों मेरे सरीष में फिर से उर्जिया आ गई कि हाँ आटो चील मिल गई को मेरा कैम एक सेि प्रोपर गाइडंस मिली घुल मैं मॉर्णिं में एक सेखेट और इमनिंग में एक से बदाता दिटैक मों मौने होगे और टिनस है और शिकुर प्निया सिपलों करने सकते हैं और और विधार बजल को पार एक उतिके बीच में आ इंसान जो मान चुगा था कि वेट कम नहीं हो उसकी बातें सुन रहे थे एक्सप्रियेंस सुन रहे थे और लोग हमसे सवाल पूछ रहे थे एक कजब का अन्वो था इसके लिए थेंक्स तूर्वर लाइफ और थेंक्स तूमाइक कोच और सारे अधार लाइफ करिवार को बहुत बहुत धनेवाद मैं आता हूँ घरबर लाइफ अमेजन या ऑनलाइन क्यों नहीं खरीदना चाहिए इससे बने मैं बता दूं आपको कि यह ऑनलाइन बिख्ता कैसे है तो वास्तों में होता क्या है कि दूराइब एक डारेट सेलिंग कंपनी है यह अपने एस्सोसियेट टू के थू अपने क्वेस्ट को पेष्थी हैं कई लेफल होते हैं किसी को 42% कि 50% टीकर की डिस्काउंट मिलते हैं माउंट होता नहीं करना होता है वह कmpfen अजनुए कर पाते हैं उस प्रॉडक्ट को आउन-न सेल करने के लिए आप एक सेलर आइडी बनाते हैं जिसके नाम से बिच्वाना सूर कर देते हैं करने के संब्सक्राइड कंपनी कोई वह उनको चाह किने कर सकता क्योंकि वह जो है कि जिसके नाम से अपना सुर्फीला Tech presenting में अबverse और तैक्व इस तरह से वहां पर मौाल आ जाता है कि इसलिए मैंने पिछले वीडियो में लाई थी कि नहीं वहां से माल दो मिलता है जनुन मिलता है लेकिन प्रोड़क्ट आपको आपको रिजर्ट नहीं देता तो आप किसी की ऊपर क्लेम नहीं कर सकते नर तो मनी भे गारंटी ले सकते हैं इसलिए वह पुराना भी हो सकता है और कई वर फेक भी हो सकता है वैसे तो मैंने पिछले वीडियो में बताया है कैसे आप चेक कर सकते हैं असली है या नकली है लेकिन मैंने वहां उनके लिए बताया था चुकि भारत काफी रिमोर्ट एरियां फैला हुआ है जहां से गाउं ह लेकिन उनको भी सलाह यह है कि वह कोशिस करें कि वह दोस्तों प्लिम्टर जहां भी हर्वर लाइप लगो एक बार वहां जाएं चेक अपकर आएं और वहां एसोश्येट से सामान ले आएं उस एसोश्येट अपना एक तालता में बना लें जिससे कि उनका जब सामान कम हो तो वहां से आज़ाय करें या फिर महीने में एक बार जाके कम से कम वहां पर पंगल देंगे जैसा इसोश्येट से बताएं महां उसे मिल लिया करें ज्यादा बेनिफिट है मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि आप चाहें तो वहां से ले सकते हैं और फिर इस वीडि लूगती क्या है मैंने बताए कि मैंने पिछ相信 यूज से काम नहीं करता जरू करताườngयों काफी लोग उससे बीदेंगे लेकिन नहीं में मतलब यह ए कि जरूरी है और प्ना प्रू डाफर चाहली कर सकते हैं वैसा आपका वरबाद हो जाए कि फायादा आपको नहीं होगा जीज कभी ऐससे बग्रेंस नहीं लेना चाहें उसके आपको भरोसा नहीं हो एक बार फिर आप से रिक्वेस्ट है कि हबर लाइप को आप जैसे भी आप ले लेना चाहें लें लें लेकिन सबसे पहले आप से मिलें और अपने एक wellness coach के guidance में उसे यूज करें और स्थीक हैं पहले अपने गयेट को कैसे कम करते हैं और सिर्फ प्रेट कम करना नहीं कैसे अच्छी लाइपीटाई जीते हैं यह चीज के वल एक wellness coach ही सिखा सकता है जो trend हो मैं आपसे एक चीज कही थी कि मैं आपकी आईडी बनमा दूँगा कैसे आईडी बनमा दूँगा यहीं बताऊंगा लेकिन इससे पहले एक request है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें यहां से फर्बल लाइफ ही नहीं ब कि समस्या हो सिखायत हो सुझा हो कमेंट बाक्स में कमेंट करें हम यह कह रहे थे कि मैंने कहा था अगर आपको आपको आईडी बनमा दूँगा देखिए मैं पता देना चाहता हूं कि चुकि मैं खुद अभी भी आज की देर में भी मैं एक एक एसोशेट नहीं हूं मैं करते हैं तो अगर आप कमेंट करेंगे घरा आप उस कमेंट की RIPLไDH का कोई नियरिस योजो कर 19 5 कर सकता है अगर नहीं करता तो मैं तो मैं उसी Google से सैंच करके जैसे Google से सzech यह नहीं भूड़ा था विलनेस कोँज वैसे मार्ब के लिए विलनेस को डूड़ देता या फिर हर्बर लाइफ की साइट पिजा करके मैं आपके डिटेल वहाँ डाल दूंगा जिससे आपसे खुद विलनेस कोच कॉंटेक्ट कर लेंगी तो मेरी बात को सायद आप लोगों ने गलत तरीके से समझा मैंने आज तक कोई भी आईडी नहीं बनाई है कोई डाउन लाइन नहीं मनाई है तो आज ही मैं भी करता हूं गए अगर आप करеंगे तो मैं नहीं जो विलनेस कोच होगा आपके आईडी बनौना देगा अगर आप चाहते हैं कि मैं वेलनेस कोच बन जाओ और आपको लगता है कि मैं condition कर सकता हूं तो भी कमेंट करके बताएं आज तक के लिए सितना ही मिलते हंगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैहिन जैभाल